इस लड़के का दावा है कि वो मंगल ग्रह पर रहता था और उसने जो पृत्वी के बारे में कहा उससे साइंटिस्ट भी अचम्भित है इस लड़के का नाम है बोरिसका किप्रियानोविच और उसके जन्म से ही उसकी मा को अंदाजा हो गया था कि उसके बेटे में कुछ तो खास बात है आईए हम आपको बताते हैं बोरिसका की अद्भुत कहानी वो लड़का जो कभी मंगल ग्रह पर रहता था अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो ऐसी ही रोचक वीडियोज के लिए इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना बिलकुल भी न भूलें बोरिसका के प्रियानोविच का जन्म रूस के एक शहर वोलोंग्राड में 11 जन्वरी 1996 को हुआ था बोरिसका की मा पेशे से एक डॉक्टर है और उन्हें पूरा यकीन था उनके नवजार बेटे में कुछ तो खास बाद है बोरिसका की मा का कहना था कि सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि मुझे डिलीवरी के दोरान कोई पीड़ा का अनुभव तक नहीं हुआ वे सबसे जादा आश्चर्य चकित तब हुई जब बोरिसका ने दो हफ़ते की उम्र में अपना सिर्व बिना किसी सहारे की सीधा रख लिया जैसे जैसे समय गुजरा बोरिसका की मा ने अपने बेटे में कुछ ऐसी युगताईं देखी जो इतनी कम उम्र के बच्चों में देखने को नहीं मिलती है बॉरिसका की मा के मताबिक कुछ ही महिने में बॉरिसका ने काफी सारे नई शब्द सीख लिये थे और फिर उसने जल्दी ही बोलना भी शुरू कर दिया बॉरिसका की सेहत काफी अच्छी थी और वो जादा रोता भी नहीं था देड़ साल की उम्र तक उसने पढ़ना लिखना और पेंट करना शुरू कर दिया था जब भी बॉरिसका इंसानों की तस्वीर बनाता था वा उनके पास एक अजीब सा हवा में तैरता हुआ एक गोला जरूर बनाता था बाद में जानकारों ने ये अन्दाजा लगाया कि बच्चा शायद लोगों का चित्र बनाते वक्त उनका औरा भी बनाता है जो सरफ उसको दिखता था जब भॉरिसका दो वर्ष का हुआ तो उसकी माने उसका एडमीशन किंडर गार्डेन में करा दिया और वहाँ पर उसने अपने टीचर्स को अपनी एबिलिटी की वजह से अचमभित कर दिया टीचर्स को उसकी लिखने की एबिलिटी ने आश्चरे में डाल दिया क्योंकि इतने अच्छे से तो कई बड़े बच्चे भी लिखने ही बाते हैं जितना अच्छा बोरिसका लिखता था बोरिसका की याददाश भी कमाल की थी जैसे जैसे बच्चे ने कुछ और नई शब सीखे उसने एक बार ऐसा कुछ बोल दिया जिसकी वजह से उसकी मा दुविधा में पढ़ने के साथ-साथ परिशान भी हो गई हर रोज वो एक अलग घर की बात करता था एक ऐसा घर जो किस पृत्वी पर है ही नहीं जल्द ही बॉरिसका ने गैलेक्सी, एलियन सिविलाइजेशन और कॉम्पलेक्स सिस्टम के बारे में भी बात करना शुरू कर दिया था उसका इंट्रस पेस और उससे संबंदित बातों में अत्यधिक बढ़ गया था उसके मा का ये भी कहना था कि जैसे जैसे बॉरिसका बड़ा होता गया वो सबसे अलग खलग रहने लग गया धीरे धीरे उसने अपने पिछले जन्म के बारे में बात करनी शुरू कर दी जिसके हिसाब से वो मंगल ग्रह पर पैदा हुआ था बॉरिसका के दावे के मुताबिक वो मंगल ग्रह पर रहने वाली एक पुरानी सब्ध्यता का हिस्सा था उसके अनुसार उसकी सब्ध्यता की लोगों के आपस ने मत्भेदों की वच्छ से उनके बीच युद्ध हुआ जो करीब 1000 साल तक चला उसके बाद उसकी सब्ध्यता विलुप्त हो गई हाला की बच्चे ने ये भी कहा कि उसके साथ के कुछ लोग अभी भी जिन्दा है वो जमीन के नीचे रहते हैं और सास नेने के लिए कार्बन डियक्साइड का इस्तमाल करते है वोरिसका के अनुसार मंगल ग्रह के लोग साथ फूट उचे होते हैं और 35 साल के बाद उनकी उम्र बढ़ना बंध हो जाती है उसका ये भी कहना था कि उन लोगों में इंटरस्टिलर यात्रा करने की एबिलिटी होती है और उसने भी एक बार पृत्वी की यात्रा की थी बोरिसका का कहना था कि मंगल ग्रह के लोग गोल स्पेस शिप से समय और स्पेस की यात्रा करते थे पर पृत्वी पर जीवन का व्लोकन करते वक्त वो ट्राइकॉडिये शिप में यात्रा करते थे उसका कहना था कि Red Planet के स्पेस शिप का सिस्टम काफी कॉम्पलेक्स होता था उसके अनुसार उनके शिप्स मल्टी लेयर्ड होते थे और यूनिवर्स में कहीं भी जा सकते थे फिर उसने कुछ ऐसा बताया जिसकी वज़ह से उसकी मा ने उसकी कहीं बातों के बारे में जानने का फैसला किया बोरिसका के अनुसार उसकी सभेता का एक्जिप्ट की पुरानी सभेता और The Great Piramid of Giza के बीच मजबूत नाता था उसने ये भी दावा किया था कि अगर The Great Sphinix खुल गया तो उसकी अंदर प्रित्वी पर जीवन को आश्चरे जनक तरीके से बदलने की तागत है बोरिसका के अनुसार The Great Sphinix को एक कॉम्प्लिक्स तरीके से खोला जा सकता है जिसका राज उसके कान के पीछे है और ये एक बार खुल गया तो यूनिवर्स के कई सारे राज बाहर आ जाएंगे हाला कि बोरिसका की बातों पर जादा विश्वास नहीं किया जाता था पर 2017 में साइन्टिस्ट ने इस फिनिक्स के अंदर कुछ अजीब पाया कुछ साल पहले साइन्टिस्ट की टीम को एशियंट स्ट्रक्चर में एक अजीब रहसेमाई चीज मिली बोरिसका की कई चौका देने वाले किस्से सुनने के बाद और उसकी उम्र के हिसाब से कई जादा अद्भुत ज्यान शमता को देखकर उसकी मा ने रिसर्चर्स से संपर करने का फैसला किया जब साइन्टिस्ट ने बोरिसका की केस को अध्यान किया तो वो जल्द ही समझ गए कि ये बच्चा अत्यधिक रूप से बुद्धिमान है ये भी पाया गया कि वो काफी शर्मीला किस्म का बालक है और उसका वहवार बाकी बच्चों से काफी अलग है रिसर्चर्स को और हैरानी तब हुई जब बोरिसका ने गैलेक्सीज और सोरर सिस्टम के बारे में एकदम सटीक जानकारी दी जो कि उसके उम्र के बच्चे के लिए जानना ना मुम्किन था अपने ग्यान की मदद से बोरिसका ने दुनिया भर के विदवानों और अस्ट्रोनॉमर्स को प्रभावित कर लिया था बोरिसका का ये कहना है कि अगर इनसान इसी तरह आपस में लड़ते रहे और प्रिथवी को नुकसान पहुचाते रहे तो प्रिथवी का भी वही हाल होगा जैसे मंगल ग्रह का हुआ बोरिसका का ये भी मानना है कि वो अकेला नहीं है उसका कहना है कि उसके जैसे कई और बच्चे हैं जो इनसानों को आने वाली तबाही की चितावनी देने के लिए फृत्वी पर भेजे गए हैं बॉरिस्का ने ऐसे बच्चों को इंडिगो चुल्डरिन का नाम दिया और ये भी कहा कि इनके पास कुछ विशेश तागते हैं पिछले कुछ सालों में ये 25 वर्षे युवक एक लोकल सेलिब्रिटी बन गया और सब को अपनी बुद्धिमानता और ज्ञान से प्रभावित करता रहा कुछ समय पहले ऐसी खबर आई थी कि बौरिसका अपनी मा के साथ अच्छानक अपना शहर छोड़ कर चला गया है कुछ रिपोर्ट्स के मताबिक वह रूस की एक छोटे से गाउं में जाकर रहता है जहां उससे मिलना या संपर्क करना ना मुम्किन है एक तरफ कुछ लोग बौरिसका की बातों को उसकी कल्पना मानते हैं वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग का मानना है कि इतना सब कुछ सिर्फ संयोग या कल्पना नहीं हो सकता है आपका इन सब के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सक्षिन बॉक्स में जरूर बताएं अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे शेयर करना बिलकुल ना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही रोचक कहानी के साथ